कि आपका बहुत तेज़ फिरदर है वखुट तेज़ होल्म हो और लगराई की आज तो बहुत तेज़ परफूर। बहुत चुर्दब्र साथ चावन चने की डाल के दाने लेना साथ और आपके घर में कोई शंकर जी का श्रिविलिंग हो उसके एक एक करकर श्रीशिवाय नमस्तु भ्रम करकर चड़ा जाएंगा दो मिनित तक शंकर के श्रीविलिंग को देखना बिल्कुल दोनों आखोसा बिल्कुल देखना अच्छे से और उस चने की डालों को उठालाना और एक एक करकर खाकर आदा गिलास पानी पीकर थोड़ी देर बेड़ लागे टेबलेट खाने की जबत नहीं पड़ेगी यह पक मैसुस हो रहा हो परीवार में शानती रत्ती भर की नहां हो तो कितना संदर कहा एक लटा पानी लीजिये उस deze पानी में पांच घीबल के पते लृसे फोड़ी सी काली तिली डाल लीजी है थोड़ा सा हल्दी का गठ्ठा हल्दी सुखे में गत्ते उसका थोड़ा सा तुकड़ा उस कलश में डाल लिए और जिस व्यक्ति का समय गरवड़ चल रहा हो लच्वी नहीं आ रही हो बिमारियां बनी हो दुखो तकलीपो घष्टो बस बुड़ो पानी को लेकर जाओ जिस व्यक्ति को ज्यादा घष्ट और पानी लिजाकर संकर जी तीन दिन में अंतर वालन पर जाएगा कि आपके पारिस दंगना चालू हो जाएंगे और आप लोग से मुक्त होना चाहिए बेलबद्री की बीच की पत्ती पर लगाया हुआ चन्नन और पत्ती के तीन पत्तियों का जहांपर मिलन हुआ है उस जगा पर लगाया हुआ शहद शिव को जब चड़ाया जाता है तो वो भांगिकी पेकार रेखा को भी बदर देगा है कई माताओं की आदत होती है जब शंकर बगवान को बेलबद्र चलती है तो उस बेलबद्र पर ओम लिख देती है या चन्नन लगा लेती है या बीच पच्वी पर ऊड़ा सब कुछ भी लगाएगी भले चावल चावल कताना लगा लगाएगी बहले वो अस्तगन्द लगा पर देगी गुलान लगा देगी अभीर लगा देगी कुछ भी लगा कर शब्षक्त कर्ता है तो उसका है कितना भी प्रिचल रहा है तुझ पूर्देव आज हमार को बहुत ठकान लग रही है शरीर वेकार लग रहा है सिर्दर्द हो रहा है शरीर में बिकार बहुत थस्तुत्पन हो रहा है पीपल के पत्ते की पाच पत्ते पीपल के ठाली के अंदर रखो और उस पे भोजन करो शंकर जी का कुंद कैश्वर महादेव का नाम लेकर भोजन करना प्रारम करो पंद्रा से बीस मिनिट लगते हैं हमारे टेबलेट खाने की जरुवतनी परती सिर्दर्द मन शरीर कित्ता भी दुख रहो उसमें आराम लगना प्रारम होते हैं उन्द कैश्वर महादेव का नाम सुख के नुभ होती करा रहा है शरीर के रोग को मिटाने के तुल्सी के क्यारे के पास में एक छोटी सी कटोरी रखकत घर का कोई भी व्यक्ति चाहे महिला हो पुरुश हो पुत्र हो पुत्रवदू हो बच्चे हो कोई भी हतेनी में गंगा जल लेकर अपने पूरवजों का इसमर्ण करकर और वो गंगा जल काशी विश्वनात के नाम सेफ में पूरवजों का नाम लेकर वो कटोरी में अगर पांच बार या साथ बार छोड़ देता है तो उसके पूरवजो उनको पिंड तानों तरपन की जरूरत नहीं पड़ती उनको मुख्च राप्त हो जाए